Hey 10 class students, हमारी last videos में हम metals का reaction पढ़ चुके हैं metal water के साथ कैसे react करती है metal soil के साथ कैसे react करती है metal dahluk acid के साथ कैसे react करती है और हमें क्या मिलता है हम सब पढ़ चुके हैं कि metal कैसे कैसे react करती है किस-किस चीज के साथ react करती है तो यह सब क्यो होता है, यह किस चीज में डिपैंड करता है, हाव डू मैटल्स एंड नोन मैटल्स रियक्ट्स, हम सब अबॉव एक्टिविटीज जो हमने पड़ी ही लास्ट वीडियो में, लास्ट पार्ट फोर तक उसमें हम देख चुकि हैं, reaction of metal with a number of reasons, यह जो metals है वो इस manner में react क्यों करती है, same manner में react करती है, क्यों करती है, हमने 9th class में एक word पढ़ा था, और इस चीज को पुर्कुल अच्छे से भी पढ़ा था, electronic configuration, electronic configuration हम पढ़ चुके है, electronic configuration में क्या होता है, यह हम आज दोबारा से थोड़ा पढ़ेंगे, और उसके बाद हम देखेंगे, कि जो metals हैं, more metals हैं, वो कैसे react करती है, अब सबसे पहले अगर हम बात करते हैं, number of electron in different different shell, तो वो हमें पता होना चाहिए, हम यहाँ पे चार shell की बात करते हैं, सबसे पहले शुरू में, that is KLMN, जो KLMN है, यह सबसे first shell होता है, this is second, this is third and this is fourth, यह सब कैसे feel होते हैं, इनके लिए एक general formula होता है, that general formula is 2 and is to power 2, means, first में हमारे लिए क्या होगा, for K, it would be 2, for L, it would be 8, for M, it would be 18, and for N, it would be 32, that means, K, L, M, N, 2, 8, 18, 32, but, to form a stable configuration, we should follow this 2, 8, 8, 18, in this class, we are going to follow this configuration in KLMN, first of all, for type of element like noble gas, noble gas, noble gas means, the elements in noble gas would be helium, neon or argon, now, the atomic number of these three would be helium's atomic number is 2, neon's 10, and argon 18, हम अब क्या करेंगे, 2, 10, 18, atomic number को, same number of electrons में, number of electron in shells, हमारे पास 2 है, तो हम क्या करेंगे, पहले इनको ऐसे लिखेंगे, K, L, M, N, तो सबसे पहले K में 2 ही जाएंगे, तो हमारे पास K के अंजर 2 के 2 चले जाते हैं, L और M, के लिए हमारे पास कुछ नहीं बसता इसमें, 10, 10 मेंज, अगर 2 सबसे पहले K में चले गे, 2 यहां गए हमारे 8 L में, और जो 8 पचे हो जाएंगे हमारे M में, हम कोई metal किसी भी metal की बात करते हैं, अगर, यह हमारी noble gases थी, in case of metal, sodium, Na, magnesium, non-metal भी निख लेते हैं हम यहां पे, chlorine, C, sulfur, oxygen, sodium की बात करते हैं, sodium का जो atomic number होता है, that is 11, magnesium का होता है 12, 11, 11 means 2 यहां पे चले जाते हैं, 8 यहां पे, और हमारे पास जो एक बच्चता है, वो M में जाता है, magnesium के 12, तो 2, 8 यहां और यहां पे 2, chlorine में क्या होता है, chlorine का जो atomic number होता है, वो होता है 17, यहां 2, यहां 8 और यहां पे 7, in case of sulfur, that is having atomic number 16, 2, 8, 6, oxygen, atomic number 8, 2 and 6, अब हम इन सब के stability की बात करते हैं, कौन कौन से stable होते हैं, कौन कौन से stable नहीं होते, हमारे पास क्या होना चाहिए, इस तरीके से जो इनकी electronic configuration है, वो फिल होनी चाहिए, that means, वो stable होंगे, अगर उन बें ऐसे बस्ते हैं, 1, 2, 7, 6, that means, क्या है, कि वो जितने भी metal या non-metal है, जो भी element हम लेके चल रहे है, type of element जो हमने बात कर रहे हैं, वो क्या है, non-stable होगा, उसको stable होने के लिए क्या करना पड़ेगा, या तो अपना एक जो इलेक्ट्रोन जो उसके पास एक extra है, उसको reduce करना पड़ेगा, या फिर उसको क्या करना पड़ेगा, जिसे 7 हैं यहाँ पे, अगर 1 है, तो वो reduce कर सकता है, अगर उसके पास already 7 है, तो वो 7 के 7 reduce करने, लूज करने नहीं बैठेगा, 7 के साथ वो एक gain कर सकता है, वो किसी के साथ भी मिलके gain कर सकता है, अगर हम बात करते हैं, sodium और जब chlorine react करते हैं, तो उन में कैसे होता है, जो sodium है, sodium में हमने देखा क्या है, 2, 8 और 1 है उसकी electronic configuration, तो sodium क्या है, sodium can be taken by, जो sodium का electron है, electron of sodium can be taken by chlorine, because chlorine have 7 in its outermost shell, जो इसका M shell होता है, उसमें यह 7 हैं इसके पास, जो outermost shell है, उसको stable बनाने के लिए यह क्या करेगा, outermost shell में से, एक sodium में से ले लेगा, gain कर लेगा, अब जब sodium है, तो sodium तो ऐसे दिखाता है, 2, 8, 1, इस 1 को reduce करके, sodium जो है, कैसे बनता है, इसके उपर एक positive charge आ जाता है, 2, 8 यहाँ पे बनते हैं, और इस 1 electron को जब यह lose कर देता है, तो यहाँ पे एक electron ऐसे आ जाकता है, in case of chlorine, chlorine में क्या है, 2, 8, 7, chlorine क्या करता है, electron gain करता है, that means electron उसके इस तरह आएगा, और gain करने के बाद उस पे negative charge आ जाता है, negative charge means, जो 2, 8, 7 था, वो 2, 8, 8 बन जाता है, एक electron उसने gain कर लिया, that means क्या हुआ, chlorine negative charge में आ गया और 2, 8, 8 बन गया, तो यह जो N, A और C, L हैंगी क्या करते हैं, आपस में reaction करके, sodium lose कर देता है, electron को, जो electron उसने lose किया, उसको chlorine gain कर लेता है, जब हम sodium की बात करते हैं, sodium और chlorine की जब बात करते हैं, तो हम उनको ऐसे लिख सकते हैं, sodium के पास एक extra होता है, तो वो extra electron हम ऐसे लिख सकते हैं, जो chlorine है, chlorine के पास 7 होते हैं, 2, 4, 6 और 7, इसको अपना पूरा जो orbit है, outermost orbit M, उसको fill करने के लिए एक electron चाहिए, तो यह electron कहां से चला जाता है, यहां से, यहां चला जाता है, that means, Na के उपर positive charge आजाएगा, और यह electron यहां चला गया, तो CL क्या होगा, CL के उपर negative charge आजाएगा, यह क्या होती है, formation of sodium chloride, ऐसे ही होता है, मतलब जब हमने पढ़ा के how do metals and non metal react, तो यह ऐसे react करती है, जो metal और non metal है, वो कैसे react करती है, वो ऐसे ही react करती है, हमेशा ही, तो हम कह सकते हैं कि यह ऐसे ही होता है, ऐसे ही अगर हम potassium chloride की बात करें, KCl, potassium में क्या होता है, potassium के octet में जो होता है, 2A1 होता है, क्योंकि potassium का atomic number होता है, होता है, chlorine का atomic number हमें पता ही था, और इसकी जो configuration हमें लिखी थी 287, potassium chloride कैसे react करता है, जिसका एक यह electron होता है, उसको lose करता है, और chlorine उसको ले लेता है, that means क्या होता है, KCl, potassium chloride भी बन जाता है, sodium और chloride, potassium और chloride जो है, उनके जो ions होते हैं, इसका ions positively charged होता है, इसका negative, तो जो ions होते हैं, oppositely charged होते हैं, oppositely charged हमें हमेशा बढ़ा है, हमेशा attract करते हैं, जो भी opposite charge होता है, हो क्या करता है attract करता है attract each other और यह क्या होते है attract करने के बाद उनके अंदर एक force होता है strongest force electrostatic force of attraction electrostatic force of attraction उनको क्या करता है bound करके रखता है जो sodium chloride बना जो copper chloride बनेगा जो potassium chloride बनेगा वो सब क्या होगा उनको बाउंड करके रखना electrostatic force of attraction का ही काम होगा अब अगर हमें एक से जाधा ionic compound बनाने हैं जैसे magnesium chloride magnesium chloride कैसे बता है अगर हम mg की बात करते है magnesium magnesium की यहाँ पर टू पॉजिटिव और टू इलेक्रोन उसने यूज किये यह क्या बना magnesium का कैटायन जब उसके साथ chlorine होता है तो chlorine 287 प्लस एक इलेक्रोन की ज़रूरत है क्लोरिन किया तो chlorine सिर्फ एक ही इलेक्रोन लेगा और एक इलेक्रोन लेने के बाद गेन करने के बाद यहाँ पर टू एट एट आ जाएगा that means mg magnesium के पास दो जो इलेक्रोन थे वो बैलंस थे chlorine के पास अगर हम chlorine कभी भी magnesium जो है single chlorine के साथ रेक्ट महीं करेगा क्योंकि magnesium के पास दो इलेक्रोन थे chlorine एक पार में सिर्फ एक इलेक्रोन ले रहा है तो इस एक्वेशन को बैलंस करने के लिए करने के लिए वह हमेशा 2 chlorine के साथ रेक्ट करता है तो एक इलेक्रोन यहां जाता है एक इलेक्रोन यहां जाता है क्लोरिन का जो इतने इलेक्रोन वालंस से उसके यहां पर भी C7 तो एक उसका इलेक्ट्रोन यहाँ चला जाता है और एक इलेक्ट्रोन उसका यहाँ चला जाता है That means, क्या होगा Mg2+, और Cn ऐसे बन जाता है और यहाँ पर नीचे 2 आ जाता है अगर हम इसको simple लिखें तो हम ऐसे लिख सकते हैं Mg 2Cn Mg Cn Magnesium chloride हमेशा ऐसे ही बनता Next है हमारा topic Properties of Ionic Compound जो हमने अभी Ionic Compound जिनके बारे हमें पढ़ा है उनकी Properties Properties of Ionic Compound क्या होती है हमें सबसे पहले NCRT में से एक activity लेनी है वो activity क्या है Properties of Ionic Compound के नदर जो एक activity है हमें sodium chloride, potassium iodide इनका sample लेना है इनको sample लेने के बाद melting और boiling point उनका Ionic Compound का यहां पे लिखना है देखना है कि पेट्रोल से के अरोसीन से किसमें डिजॉन हो जाती है heat करना है spatula से तो सबसे पहले हम जो properties पढ़ेंगे उन properties में सबसे पहले आता है physical nature Ionic Compounds जो होते हैं solid होते हैं और hard होते हैं क्यों होते हैं? क्योंकि उनके भी जो force of attraction होता है that is very strong between positive and negative ions there is a strong force of attraction जो compounds होते हैं generally brittle होते हैं चमकदार होते हैं जब इनको pressure में प्रेशर लगाते हैं इनके उपर pressure apply करते हैं तो यह pieces में तूट जाते हैं melting and boiling point की जब हम बात करते हैं तो Ionic Compounds होता है high melting and boiling point होता है यह क्यों होता है high melting and boiling point इसकी बज़े से क्या होता है इनका strong interionic interaction जो होता है वो बहुत ही strong होता है उसको तोड़ने के लिए बहुत ज़्यादा energy की ज़रूरत परती है considerable amount of energy that means they would have a high melting and boiling point solubility क्या होती है generally soluble होते हैं water के अंदर और solvent जैसे kerosene बगर है petrol बगर है इनके अंदर soluble नहीं होते हैं जब conduction of electricity के अगर हम बात करते हैं तो solution होता है कोई भी जैसे ionic compound को कोई solution होता है water के अंदर वो ions को contain करता है ions को contain करने के बाद हम कह सकते हैं यह opposite electrode में जाता है हमेशा और solid state जो होती है molten state में वो सब electricity को conduct अच्छे से कर सकते हैं हमें यहाँ पर electron dot structure लिखना है sodium oxygen और magnesium का sodium और magnesium का हम already लिख चुके है oxygen का भी हम लिख सकते हैं हमें oxygen की जो atomic number थी वो पता थी वो 8 थी हम उसकी configuration लिख सकते हैं atomic number से 8 से हम उसका configuration आराम से लिख सकते हैं हमें formation करनी है na2o और mgo by the transfer of electron na2o की बात जब हम करते हैं तो na2o के पास सिर्फ 8 balance electron होता है और जो oxygen होता है उसको 2 balance electron चाहिए होते हैं क्योंकि जो विखिए na2o na के पास सिर्फ 1 electron होता है जो oxygen होता है उसकी 8 होती है तो oxygen को हमेशा 2 gain करने होते हैं तभी oxygen सही बन पाता क्योंकि oxygen की होती है 2 and 6 oxygen को हमेशा 2 electron gain करने होते हैं तो यहाँ पर O2 negative यह बन तो साथ बन सकता है हमें बनाना है na2o तो हम कैसे बनाएंगे na2 na present होंगे हमारे पास दोनों के पास एक एक electron होगा oxygen यहाँ पर और यहाँ पर भी oxygen इनके पास कितने कितने हैं 6 6 already है यह दोनों के साथ ही होगा तो एक electron यहाँ से जाएगा और एक electron यहाँ से जाएगा that means na क्या होगा उसके उपर 2 plus यहाँ पर 2 आ जाएगा और जो oxygen है उसके उपर आएगा 2 negative का charge मतलब oxygen क्या हुआ यह उसने यहाँ से gain कर लिए यह है Na2 O की formation sodium oxide की formation ऐसे ही हम formation कर सकते है magnesium oxide की ions क्या होते हैं compounds के अंदर present की हमने फुरी definition की थी ionic compound का high matching point क्यों होता है क्योंकि वो उनके अंदर strongest जो होता है inter ionic attraction होता है जो force लगता है वो बहुत ही strong होता है और उसको break करने के लिए तोडने के लिए हमें बहुत ही जादा energy की जरूरत होती है उस energy की वज़े से ही उनका magnetic points बहुत ही high हो जाता है इसलिए नेक्स टॉपिक है 3.4 extraction of metal and corrosion extracting metal slow in acidity series in middle of activity series towards the top refining of metal, corrosion यह सारे टॉपिक्स हमारे NCRT ने इस बार रिमूव कर लिए हैं तो यह टॉपिक हमें करने की ज़रूरत नहीं है इस चप्टर से हमने क्या सिखा वाट यू हाव लांग फॉर्म इस चप्टर disability series कहते हैं डिटनी तो फों सब्सक्राइब कर सकते हैं जितनी मीनल डिश्पशे कर सकती हैं कॉन से होती है जो यह अपने इस ओप्र होता है यह कि नहीं पड़ा यह जो हमने नहीं पड़ा क〜 क्योंकि यह सारे टॉपिक NCRD ने इस बार रिमूव करते हैं नोन मेटल जो होता है अपोजिट होते हैं मेटल्स के नाइदर मैलेबल नो डॉक्टाइल बैड के लेक्टिसिटी के एक्सेप्ट फोर ग्रेफाइट विच कंड़क्स इलेक्टिसिक नोन मेटल्स जो होते हैं ले तो मेश्या हाइडोजन के साथ रियेक्ट करते हैं जिससे हाइडराइट बनाते हैं तो इस वाज आप आफ चेप्टर मैटल्स अड नोन मैटल्स चप्टर नंबर 3 हमने इसमें अलग अलग टॉपिक्स पढ़े मैटल्स की पोपरटीज पढ़ी मैटल्स की रियेक्षन पढ में डाउट आता है तो आप कमेंड सेक्षिन में उसे शेयर कर सकते हैं थैंक्यो स्टूदेंट्स